नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम बात अपने देश की। आज जो हमारा मुद्दा है वो कोई राजनीतिक मुद्दा नहीं है, ना वो मुद्दा सांस्कृतिक है, ना वो मुद्दा धार्मिक है और ना वो मुद्दा जनता जुड़ा हुआ है। यहाँ मुद्दा केवल एक और सिर्फ एक है, वो मुद्दा है हमारा पर्यावरण। यहाँ मुद्दा है हमारे राष्ट्रीय पशु। यहाँ मुद्दा है हमारा जो राष्ट्रीय पशु जो 1973 में बनाया गया था बाघ, और लगातार जो बाघ की जनसंख्या है वो देश में कम होती जा रही है। हालांकि प्रयास बहुत किए जा रहे हैं और इसके चलते जब 2010 में पहली बार अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाने की घोषणा हुई थी रूस में सेंट पीटर्सबर्ग में, जब जिसमें लगभग लगभग तेरह देशों में भाग लिया था, उसमें ये बात कही गई थी कि तेरह देशों ने कहा था कि 2022 तक हम अपने यहाँ बाघों की संख्या को दोगुना कर लेंगे, और लोगों ने ऐसा किया भी। हालांकि भारत के अगर आंकड़े की बात करें तो भारत ने 2018 में ये आंकड़ा पार कर लिया था। यानी कि जब 2010 में भारत में केवल 1400 बाघ बचे थे तब इस मुहिम की शुरुआत हुई थी और वैश्विक स्तर पर इस बात की चर्चा हुई और जिन जिन देशों में यानी तेरह देशों में बाघ पाए जाते हैं उन तेरह देशों में शामिल होकर एक मुहिम के तहत अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाने की बात की। और ये जो बात है ये इसलिए की क्योंकि उस समय अगर हम बात करें तो विश्व भर में बाघों की संख्या बहुत कम हो गई थी, यानी विश्व भर में बाघों की संख्या 2000 से नीचे आ चुकी थी, जिसके चलते जो विश्व में एक जो मुहिम चलाई गई और कहा गया कि हमको बाघों को संरक्षण देना, उनकी संख्या को बढ़ाना है, और जिसके चलते दिवस मनाने की शुरुआत हुई, घोषणा हुई और तब से लगातार दिवस मनाया जा रहा है और जिसका परिणाम भी देखने को मिला है। भारत में जिस समय 1400 बाघ हुए थे 2010 में, अब भारत में अगर बात करें तो ये आंकड़ा 3000 से ऊपर पहुंच चुका है। पर इस बीच भी हम देख रहे हैं कि इतना बड़ा हमारा देश और इस देश में सभी के लिए जगह है, सभी पर्यावरण के लिए हम लोग सोचते हैं, लगातार यहाँ पर पौधारोपण होता है, वृक्षारोपण होता है और तमाम तरह की यहाँ योजनाएं चलाई जाती है पर्यावरण को देखते हुए। पर पर्यावरण को लिए संरक्षण करने का प्रयास जो है वो अभी फिलहाल नाकाफी ही है। मैं मानता हूँ कि इसमें देश में इस समय विश्व के जो सत्तर परसेंट प्रतिशत भाग बाघ हैं वो हमारे देश भारत में पाए जाते हैं, पर इसके बावजूद ये आंकड़ा नाकाफी है।
मैं मानता हूं उन्नीस सौ बहत्तर से पहले जो हमारे देश का राष्ट्रीय पशु था वो शेर था। शेर को हम राष्ट्रीय पशु का नाम दिए हुए थे, शेर को राष्ट्रीय पशु मानते थे। पर उन्नीस सौ तिहत्तर में जब बाघ के संरक्षण की बात आई और प्रोजेक्ट बाघ बंगाल टाइगर शुरू किया गया, उसके चलते हमने उन्नीस सौ तिहत्तर में जो बाघ है, जो बंगाल टाइगर है, उसको अपना राष्ट्रीय पशु घोषित किया भारत का। और उसके बाद से लगातार इस मुहिम पर काम होता रहा। हालांकि बाघ से संरक्षण को, बाघ की जनसंख्या को बढ़ाने के लिए प्रयास अभी नहीं, पहले भी होते रहे हैं। उन्नीस सौ तिहत्तर में बाघ को इसी राष्ट्रीय पशु घोषित किया गया था कि इसके माध्यम से इसका अवैध जो व्यापार है वो रुकेगा, इसका अवैध जो कारोबार हो रहा है वो रुकेगा, इसके शिकार पर रोक लगेगी, इसके लिए प्रयास किया गया था। और इसीलिए उस समय इसको राष्ट्रीय पशु बनाया गया था बाघ को। यहाँ पर तब से हम लगातार तमाम तरह की योजनाएं चला रहे हैं, पर्यावरण को बचाने की योजना चला रहे हैं, बाघ की संरक्षण की योजना चला रहे हैं। और उस समय अगर हम टाइगर रिजर्व की बात करें तो उस समय टाइगर रिजर्व हमारे देश में केवल नौ थे, नौ टाइगर रिजर्व थे, ये बता रहा हूँ उन्नीस सौ तिहत्तर की बात। आज के समय में हमारे देश में तिरपन टाइगर रिजर्व है बड़ा, और लगातार बाघ की आबादी को बढ़ाने के लिए यहाँ पर प्रयास किए जा रहे हैं। बाईस का हालांकि कोई आधिकारिक आंकड़ा नहीं आया है, पर जो आंकड़ा हमारे पास है वो हम आंकड़े के हिसाब से बात कर रहे हैं कि इस समय भारत में जो बाघों की आबादी है वो बत्तीस सौ से ऊपर होगी, तीन हजार से ऊपर होगी, और जिसके लिए लगातार प्रयास किए जा रहे हैं। यहाँ जो बाघ की श्रेणियां हैं, जो प्रजातियां हैं, मूलतः पांच छह प्रजातियां हैं। बंगाल टाइगर भी है, साइबेरियन भी है, और दक्षिण अफ्रीकी बाघ भी है, सफेद बाघ भी कहलाते हैं। तमाम तरह की पांच या छह प्रजातियां हैं। और जो राज्य हैं या जो देश हैं वो लगातार अपने अपने जो क्षेत्र में है बाघों के प्रजनन को लेके, बाघों के संरक्षण को लेके योजनाएं बनाते हैं और काम करते हैं। पर सत्तर प्रतिशत बाघ केवल भारत में होना ये बात स्पष्ट करता है कि हम मुहिम तो चलाते हैं, पर उस मुहिम का अभी तक कोई लाभ वैश्विक रूप से नहीं मिल पाया है। क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस जब मनाने की मुहिम दो हज़ार दस में शुरू हुई थी तो ये कहा गया था दो हज़ार बाईस तक आपको बाघों की संख्या को दोगुना करना है, पर अब तक ये संख्या केवल भारत के द्वारा दोगुनी की गई है और ये आंकड़ा भारत ने दो हज़ार अठारह में प्राप्त कर लिया था। यानी जो हमारे समय दो हज़ार दस में चौदह सौ बाघ थे केवल हमारे देश में, वो बाघ 2018 में उनतीस सौ सड़सठ हो चुके थे, यानी हम दुगने से ज़्यादा पहुँच चुके थे। ये हमारा प्रयास था। इसके बाद से बाघ की जो संख्या है उसके लिए प्रजनन के लेके रिजर्व को बढ़ाए जा रहे हैं, उनकी जो व्यवस्थाओं को उनको ठीक किया जा रहा है, उनके जो तंत्र बनाया है पारिस्थितिक तंत्र उसको डिस्टर्ब ना हो, उसको कोई दिक्कत ना हो, उनका शिकार ना हो, उनके नाखून उनके खाल का व्यापार ना हो, इसको लेकर तमाम तरह के कानून बनाए जा रहे हैं और बनते हैं और काम भी होता है। पर इस बीच एक और सूचना जो है वो देखने वाली ये है कि हमारे देश में तमाम तरह की बातें होती है, हमारे देश में तमाम तरह के व्यवस्थाएं होती हैं, पर कुछ जो चीज़ ऐसी आती है जिससे लोग अचंभित हो जाते हैं। अचंभित इसलिए हो जाते हैं कि अगर जो बाघ हैं उनकी लगातार मौतें होती रहेंगी तो किस तरह से चीज़ें बढ़ेंगी, किस तरह से प्रजनन बढ़ेगा, किस तरह से व्यवस्थाएं सही होंगी, किस तरह से व्यवस्थाएं बढ़ाई जाएंगी, किस तरह से बाघों की प्रजनन संख्या उसको बढ़ाया जाएगा। इस मुहिम में तमाम तरह की लोगों ने योजना भी बनाई, तमाम तरह के प्रोजेक्ट भी बनाए गए। मैंने आपको बताया कि उन्नीस सौ तिहत्तर में बंगाल टाइगर प्रोजेक्ट बनाया गया, उसी के चलते उन्नीस सौ तिहत्तर में जो शेर हमारा राष्ट्रीय पशु हुआ करता था उसको हटाकर यहाँ पर बंगाल टाइगर यानी बाघ को राष्ट्रीय पशु बनाने की घोषणा की गई। और उसके बाद से जो मुहिम जो लगातार चलती आ रही है कि बाघ का संरक्षण करना है, बाघ को संरक्षण करना है, पर हमारे देश में हम बाघों की आबादी को उस स्तर पर नहीं ला पाए हैं जिसकी हम उम्मीद करते हैं। आज से अगर सौ साल पहले की हम बात करें तो जो बाघों का आंकड़ा था वो लगभग लगभग पूरे विश्व में एक लाख था। और ऐसा नहीं है कि ये बाघ केवल और केवल तेरह देशों में थे। उस समय के अगर हम सौ साल पुराने आंकड़े की बात करें, पिछली व्यवस्थाओं की बात करें, तो लगभग लगभग देश विश्व के तैंतीस देशों में बाघ हुआ करते थे, तैंतीस देशों में। और अब बाघ केवल केवल तेरह देशों में है। और एक लाख का जो आंकड़ा जो सौ साल पहले हुआ करता था, आज वो आंकड़ा पैंतालीस सौ चार हजार के लगभग आ चुका है। कारण, मुहिम चलाई, थीम बनाया, योजनाएं बनाई, पर जो प्रजनन होता है वो होता रहता है, लोग जनसंख्या बढ़ती रहती है बाघों की, पर अगर बाघों की मृत्यु भी होती रहेगी तो ये चीज़ नुकसानदेह है और आप उन उस लक्ष्य पर नहीं पहुंच पाएंगे जिस लक्ष्य के लिए आप सोचते हैं।
यहाँ पर जो एक बात सोचने वाली बात है कि जब अवैध व्यापार होता है, जब अवैध खाल का व्यापार होता है, नाखूनों का व्यापार होता है, चमड़ी का व्यापार होता है, तो उस पर रोक लगाने का प्रयास तो होता है, पर वो रोक नाकाफी सी साबित होती है शिकार के मामले में। और साथ ही साथ जब हम जंगलों को ख़त्म करेंगे, जब अवैध कटान होगा, जब पारिस्थितिकी तंत्र को हम छेड़ेंगे, तो उसका खामियाजा होगा कि वो बाघ रिहायशी बस्तियों में आ जाते हैं। अभी आप लगातार देख रहे होंगे जिस तरह से आपने कई मामले सुने होंगे कि राजधानी लखनऊ में भी बाघ तेंदुए घुस आते हैं। भाई तेंदुआ भी बाघ की प्रजाति है और वो लगातार लोगों को उसने शिकार भी बनाया। और एक बात केवल लखनऊ की नहीं है, देश भर के तमाम ऐसे राज्य हैं जहां पर बाघ का आतंक रहा और लोगों को निशाना बनाया गया। और अगर आंकड़े की बात करें तो लगभग लगभग 125 लोगों ने अपनी जान बाघ के हमले के चलते गंवा दी। आंकड़ा थोड़ा चौंकाने वाला है, पर इसके साथ भी एक महत्वपूर्ण कड़ी जुड़ी हुई है कि वो बाघ रिहायशी बस्तियों में क्यों आ जाते हैं। बस जाहिर सी बात है, जब आप उनके जंगल को ख़त्म करेंगे, जब आप अवैध कटान करेंगे, जब आप पौधे नहीं छोड़ेंगे, जब आप वृक्ष नहीं छोड़ेंगे, जब आप जब पौधे वृक्ष नहीं रहेंगे तो वहाँ पर बाघ का आहार कौन बनेगा? आहार मिलेगा नहीं तो जाहिर सी बात है भूख की स्थिति में उसको अपना वो उजड़ा हुआ जंगल को छोड़ के शहर में घुसना ही पड़ेगा, रिहायशी बस्तियों में घुसना पड़ेगा। क्योंकि जब भूख लगती है तो कोई प्राणी हो या मानव हो, कोई भी प्राणी हो, वो मजबूर हो जाता है अपने आप को बाहर निकालने के लिए। और जब वो भूख की लालसा में हमला करता है, लोगों को मारता है, तब हमारी नींद खुलती है कि हाँ, जो आज ये बाघ हमारी बस्तियों में घुस आते हैं, अपना जंगल छोड़कर हमारे मानव जाति पे हमला कर रहे हैं, उसका भी हंड्रेड परसेंट पूरी तरह से जिम्मेदार हम खुद हैं। रिजर्व बनाए जाते हैं, कॉर्बेट पार्क बनाए जाते हैं, उनके लिए तैयारियां की जाती हैं और बाघों को संरक्षण दिया जाता है। पर इसके बाद भी हम लगातार घटनाएं सुनते रहते हैं, खासतौर से लखनऊ में, लखीमपुर में, जो उत्तर प्रदेश के कई जिले में है, महाराष्ट्र में, कि इस तरह की घटनाएं होती रहती हैं और वहाँ पर बाघ हमला करते रहते हैं। अगर हम बाघों की संख्या की बात करें देश भर में, तो सबसे ज़्यादा बाघ मध्य प्रदेश में है। और इसके अलग जो सबसे कम बाघों की बात करें तो 2018 का अगर आंकड़े की बात करें तो गोवा में केवल तीन बाघ हैं। गोवा राज्य गोवा राज्य जो अपनी आधुनिकता के लिए, जो अपने जीवन शैली के लिए, जो अपनी खूबसूरती के लिए प्रसिद्ध है और प्रमुख पर्यटन स्थलों में शामिल है। और ये पर्यटन स्थल केवल देश नहीं बल्कि विश्व के पर्यटन स्थलों में शामिल है, क्योंकि क्योंकि यहाँ पर जो व्यवस्थाएं हैं वो ऐसी हैं कि अगर आप किसी चीज़ को बेहतर करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको प्रयास करने पड़ेंगे।
और साथ ही साथ यहाँ पर एक चीज़ और सोचने वाली है कि अगर हम चाहते हैं कि बाघ की जो स्थिति है वो सुधरे तो उसके लिए प्रयास भी करने पड़ेंगे। अगर ये आंकड़ों की बात करें तो मैं आपको बता दूं कि अभी जो पिछले आंकड़े बता रहा हूं मैं आपको, हम उनतीस जुलाई को बाघ दिवस मनाने जा रहे हैं। उन्नीस से लेकर इक्कीस तक का आंकड़ा की मैं बात करूंगा तो देश भर में तीन सौ उन्नीस बाघों की मौत हो गई, जिसमें अड़सठ बाघ जो हैं वो स्वाभाविक मौत मरे, यानी उनकी उम्र हो गई थी। पांच बाघों की मौत पता नहीं चला, संदिग्ध रही, और उनतीस बाघों को शिकारियों ने निशाना बनाया। और यहां तक कि मैं आपको बता दूं कि लगभग लगभग दो सौ बाघों की मौत के सही कारणों का पता ही नहीं चल पाया। और ये बात बताता है कि हम बाघों के संरक्षण की बात तो करते हैं, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस तो मनाते हैं, पर हम कितना संरक्षण कर रहे हैं हमारा दिल जानता हो और जो आंकड़े हैं वो स्पष्ट कर रहे हैं। मैंने आपको बताया कि दो हज़ार उन्नीस से इक्कीस तक बाघ के हमले में लगभग लगभग एक सौ पच्चीस लोगों की जान भी चली गई, जिसमें सबसे ज़्यादा जो मामले हैं वो इकसठ महाराष्ट्र से और पच्चीस व्यक्ति उत्तर प्रदेश में बाघों के हाथों शिकार बने। समस्या एक ही कि जब खाने के लिए परेशान होगा, जब समस्या के लिए परेशान होगा, जब पूरा जंगल उजाड़ दिया उसको रहने की जगह नहीं बचेगी, तो रिहायशी इलाकों में आएगा। और जब रिहायशी इलाकों में आएगा तब वो जो मानव जाति को अपना निवाला बनाएगा। और तभी ऐसी घटनाएं होती हैं कि बोला जाता है कि आदमखोर और बाघ आदम बाघ आदमखोर नहीं होता, बाघ की प्रजाति आदमखोर नहीं होती है, पर जब बाघ को भोजन नहीं मिलेगा, उसका जंगल खत्म कर जाएगा, उसको रहने की जगह नहीं बचेगी, उसका संरक्षण नहीं होगा, और जब वो रिहायशी क्षेत्रों में जाएगा और जब वो मानव जाति को अपना निवाला बनाएगा तब उसको आदमखोर ही बोला जाएगा। और तभी बाघ को हम आदमखोर बोलने लगते हैं। वो बाघ जो हमारे देश का राष्ट्रीय पशु है। यहाँ पर बाघ को बचाने की परंपरा तो चल रही है, व्यवस्थाएं चल रही हैं, पर उसके बावजूद हम काम नहीं करना चाहते। मैं आपको बता रहा हूं कि तीन वर्ष में तीन सौ उनतीस बाघों की मौत चल क्यों हो गई भाई? इसका आंकड़ा आपने क्यों नहीं देखा? क्या कारण रहे? शिकारियों ने, मैंने आपको बताया, शिकारियों ने उनतीस लोगों को शिकार बनाया, बाघों को शिकार बनाया, और एक सौ संतानवे बाघ का रिकॉर्ड ही नहीं है कि उनकी मृत्यु क्यों हुई, वो कहाँ गए। अपने आप में बहुत बड़ा प्रश्न है, यह अच्छा प्रश्न है। और उत्तराखंड के दो जो टाइगर रिजर्व है, कार्बेट और राजाजी, यहाँ पर देश में सबसे ज़्यादा बाघ रहते हैं। हालांकि बाघ के हम निवास की बात करें तो सबसे ज़्यादा बाघ मध्य प्रदेश में है, पाँच सौ इकसठ बाघ मध्य प्रदेश में है। पर जो आंकड़े हैं वो आंकड़े ये बताते हैं कि हमारा देश भारत, जिसकी आबादी एक सौ चालीस करोड़ से ऊपर हो चुकी है, जिसमें लगातार हम विकास की बात करते हैं, संरक्षण की बात करते हैं, पर्यावरण की बात करते हैं, उत्तर प्रदेश में कई तरह के पौधारोपण में रिकॉर्ड बनाए जाते हैं, तो वहीं बाघों के संरक्षण की बात तो होती है, उनके प्रजनन की बात होती है, उनके संरक्षण की बात होती है, उनकी जनसंख्या बढ़ाने की बात होती है, पर जिस तरह से तीन सौ उनतीस, दो हज़ार उन्नीस से 2021 तक का जो आंकड़ा आया है, तीन सौ उनतीस बाघों की मृत्यु हुई है, यह आंकड़ा अपने आप में संवेदनशील है। वो आंकड़ा जिसमें बड़ी संख्या में बाघों की जान गई, वो आंकड़ा जिसमें उनतीस बाघों को शिकार बनाया गया शिकारियों द्वारा, वो आंकड़ा जिसमें 200 के लगभग बाघों की मौत ही स्पष्ट नहीं हो पाई कि उनकी मौत क्यों हुई है, वो आंकड़ा जो हमारे लिए आज भी प्रश्न बन रहा है। हमने 2018 में जरूर मानते हैं कि हमने लक्ष्य पा लिया था, अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस की जो लक्ष्य लिया गया था 2010 में, उसको हमने पूरा किया है और 1400 से लेकर हम 3000 से ऊपर पहुंच चुके हैं। 18 में हमने पा लिया था, पर उसके बाद जब हमने 18 में अट्ठाईस सौ, माफ कीजिए, उनतीस सौ सड़सठ हमने जो बाघ कर लिए थे, वो बाघ आज के समय में 3200 से ऊपर क्यों नहीं जा पा रहे हैं? रीजन यही है कि प्रजनन तो होता है, जनसंख्या बढ़ाई जाती है, संरक्षण किया जाता है, पर जब जिस तरह से तीन साल में, महज तीन साल में तीन सौ उनतीस बाघों की मौत हो गई, और ये आंकड़ा सरकारी है, सही मामले में कितनी मौत बाघों की हुई है ये थोड़ा अगर जब इस पर शोध किया जाएगा, इसकी जानकारी की जाएगी, जांच की जाएगी, तो हो सकता है ये आंकड़ा भी और बढ़ के निकले। यहाँ प्रश्न है क्योंकि जो तीन सौ उनतीस बाघ मरे हैं, उन बाघों में जो मैं आपको बताया आंकड़ा कि एक सौ संतानवे के लगभग बाघ ऐसे हैं जिनकी मौत समझ से परे है, क्यों हुई, जिनकी मृत्यु समझ से परे है, जिनकी स्थिति समझ से परे है कि ऐसी कौन सी स्थिति घटित हुई, ऐसी कौन सी अवस्था आई, ऐसा कौन सा समस्या आई कि इन बाघों की मृत्यु हो गई। और जब तीन सौ उनतीस बाघ हमारे यहाँ तीन साल में मर गए हैं, मृत्यु हो गई उन बाघों की, तो हम कैसे सोच पाएंगे कि हम कभी पाँच हजार पहुंच पाएंगे? हम कैसे सोच पाएंगे कि अपने राष्ट्रीय पशु को वो सम्मान दे पाएंगे? हम कैसे सोच पाएंगे कि हमारा राष्ट्रीय पशु, जिसके लिए हम बताते हैं कि दुनिया में सत्तर प्रतिशत भाग हमारे पास है, उसका हम और कब आगे बढ़ेंगे? हम बाकी बारह देशों से अपनी तुलना नहीं करते हैं कि बारह देशों में तीस प्रतिशत बाघ हैं और हमारे सत्तर प्रतिशत बाघ हैं। हमारा मानना यह है कि बाघों की संख्या लगातार बढ़े और हमको कोई वहाँ पर प्रोजेक्ट ना चलाना पड़े। जैसा कि चिंता जब चौदह सौ बाघ हो गए थे तो दो हज़ार दस में अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया गया था। मैं नहीं मानता हूँ, मेरा मानना यह है कि आगे स्थिति कभी ऐसा ना बने कि हमको फिर कोई दिवस मनाना पड़े या फिर कोई घोषणा करना पड़े और फिर कोई मुहिम चलाना पड़े। अगर हम बाघों का लगातार संरक्षण करते रहेंगे, उनके जंगलों को नहीं काटेंगे, अवैध कटान को रोकेंगे, उनके खाने की व्यवस्था को जो वो रिहायशी इलाकों में घुस आते हैं, अगर वहीं जंगलों में रहेगी, वही पार्क में रहेगी, वही रिजर्व में रहेगी तो निश्चित रूप से जो हमारे राष्ट्रीय पशु है ये उसी जगह में अपनी सल्तनत को रखेगा और जंगल का जो राजा माना जाता है उसी राजा की हिसाब से उसी पार्क और उसी रिजर्व में वो रहेगा और वो रिहायशी इलाकों में तभी आएगा जब उसको खाने की दिक्कत होगी, जब उसको समस्या होगी। क्योंकि जब समस्या होती है, जब पेट भूखा रहता है तो निश्चित रूप से उसको फिर कहीं ना कहीं भोजन के लिए भटकना पड़ता है और भटकते भटकते कभी कभी बाघ रिजर्व, पावर पार्क और तमाम चिड़ियाघरों को छोड़ के भी भागते हुए रिहायशी इलाकों में घुस जाते हैं। और जो 125 मौतों का आंकड़ा बता रहा है कि बाघ ने अपने भूख के कारण 125 लोगों को अपना निशाना बनाया। साथ ही साथ जो तीन सौ उनतीस का आंकड़ा जो पिछले तीन साल का मैं आपको बता रहा हूँ, ये भी सोचनीय है, क्योंकि भारत में अगर हम बाघों के संरक्षण पर बात कर रहे हैं, अगर बाघ हम बाघों के प्रजनन की बात कर रहे हैं, बाघों की जनसंख्या बढ़ाने की बात कर रहे हैं, अपने राष्ट्रीय पशु को यहाँ पर सम्मान देने की बात कर रहे हैं, तो हमको कुछ बेहतर काम सोचना पड़ेगा। एक योजना बनानी पड़ेगी जिसमें शिकार ना हो सके, योजना बनानी पड़ेगी कि जो हमारे जंगल हैं उनका अवैध कटान ना हो, योजना बनानी पड़ेगी राष्ट्रीय पशु को सम्मान के साथ उसकी जनसंख्या को बढ़ाया जाए। और जो आंकड़ा जो हमको विश्व में दिया गया है कि दुगनी करना, वो आंकड़ा हम उसको चार गुना करके दिखाएंगे और बेहतर कल के लिए अपने राष्ट्रीय पशु को बचाते नजर आएंगे। क्योंकि जब पशु ही नहीं होंगे तो जंगल नहीं होगा, और जंगल नहीं होगा तो पर्यावरण कैसा होगा, जब पर्यावरण नहीं होगा तो मानव जाति की कल्पना भी करना गलत होगा। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं।